ज़मीन पे बैठ के ना आनंद ही कुछ और आता है। ज़मीन पे बैठे हुए इंसान को ये डर नहीं होता कि वो गिर जाएगा। हम लोग भाई पहले ही ज़मीन पे हैं, हमें कोई ऊपर से नीचे कैसे गिरेगा। आराम से बैठते हैं, आराम से ज़िंदगी एंजॉय करते हैं। तभी तो हमारा नाम है रॉयल बुलेट फैमिली। आइए आज की वीडियो है बड़ी विशेष और करने जा रहा हूँ कुछ ऐसे ऐसे खुलासे जिसको देखने के बाद आपके मुंह से निकलेगा वाह कमल भाई वाह। वैसे तो भगवान करे आने वाले समय में Royal Enfield इतनी समझदार हो जाए जैसे उन्होंने मेट्योर बनाई है, वैसे क्लासिक में तो इंजन आ ही रहा है, Alloy wheels आए, टायर्स आए, आफ्टर मार्केट आपको कोई भी काम ना कराना पड़े। लो जी बादशाह, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ हाजिर है स्लाइडर वाला लेग गार्ड हिमालयन ਦੇ ਲਈ। स्टेनलेस स्टील के हैंडल कब आएंगे? लो भाई वो आ गए। अब ये निकाल लिया जाता है, ये साइज और ये साइज डाल दिया जाता है। हेलो रॉयल बुलेट फैमिली, मैं हूं अपनों का kamal anand. सभी भाइयों को राम राम, अस्सलाम वालेकुम, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह, जय जवान जय किसान, जय भोलेनाथ की। चिंता नहीं किसी बात की। एक बार फिर हाजिर है आपका अपना kamal anand. अपने का मतलब पता क्या होता है कि किसी के दो हजार रुपए का नुकसान करा के अपने दो सौ रुपए ना कमाया जाए, उसको अपना इंसान कहा जाएगा। ऐसा ना हो कि अपने दो सौ रुपए के लालच के चक्कर में आपका दो लाख का नुकसान हो जाए। आजकल ऐसे ही चल रहा है भाई। देखा मैंने, समझा मैंने, सोचा मैंने, फिर उसके बाद डिस्कस किया अपने दोस्तों से, अपने यारों से, अपने बड़ों से कि क्या मुझे ये वीडियो डालनी चाहिए। जी हाँ, उन्होंने कहा ज़रूर डालनी चाहिए। अगर आप एक बुलेट लवर हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर डालनी चाहिए। ये कोई हवन कुंड नहीं है दोस्तों जो मैं यहाँ सजा के बैठा हूँ और इसमें स्वाहा स्वाहा, इसमें स्वाहा वो होगा जो कर रहा है गलत काम। गलत काम क्या है? ये एलॉयज़ मैंने कोई आज डिस्प्ले में जो मैंने रखे हुए हैं, ये मैंने कोई प्राइस या डिज़ाइन दिखाने के लिए नहीं रखे हैं, आपको बताने के लिए रखे हैं कि क्या चल रहा है। अब आपको अगर एलॉयज़ डलवाने हैं, वैसे तो भगवान करे आने वाले समय में Royal Enfield इतनी समझदार हो जाए जैसे उन्होंने मेट्योर बनाई है, वैसे क्लासिक में तो इंजन आ ही रहा है, Alloy wheels आए, टायर्स आए, आफ्टर मार्केट आपको कोई भी काम ना कराना पड़े। इसके बाद लोग कहेंगे कमल भाई आपकी दुकान का क्या होगा? भाई मेरी दुकान ऊपर वाले की कृपा से बहुत चल रही है, इतनी बड़ी फील्ड है, इतना बड़ा सामान है, इतना कुछ बना रहा हूँ कि मुझे टेंशन नहीं है। तो उनके लिए ये मैंने रिप्लाई पहले ही कर दिया जो कमेंट बॉक्स में लिखने वाले हैं, जो मुझसे बहुत अधिक प्रेम करते हैं। आपने ली बुलेट और karol bagh मार्केट या कहीं पे भी आपने किया सर्च किया Alloy wheels डलवाने हैं। अब आपने देखा प्राइस, अरे भाई ये प्राइस है, इतना प्राइस में तो बहुत बढ़िया मिल रहा है। आप पहुंच गए शॉप पे, किसी की भी एक्स वाई जेड में, karol bagh का नहीं और भी बहुत सारी शॉप्स हैं ऑल ओवर इंडिया में जो एलॉयज बेचते हैं। हाँ जी डबल डिस्क है, हाँ जी मिल जाएंगे एलॉय। कितने के? एक्स वाई जेड, मैं कोई नाम डिस्क्लोज नहीं करूंगा। कितने के जी? हाँ जी इतने के जी। अब इसमें आपको सर क्या करना है कि आपका पिछला टायर तो ट्यूबलेस आता नहीं है, पिछला टायर हम आपका चेंज कर देते हैं, इतने पैसे लगेंगे और आपको एलॉय मिल जाएगा और आपके ये डिज़ाइन हमारे पास अवेलेबल है। आपने कहा अच्छा भाई मैं आता हूँ, आपने मार्केट सर्वे करी, मार्केट में सबसे कम प्राइस आपको उसी शॉप का लगा और आप वहाँ कहे ये ले भाई चाबी और एलॉय डाल दे और पिछला टायर मेरा ट्यूबलेस कर दे।
अब है क्या कि एक गाड़ी आई थी इलेक्ट्रा, सुनने वाली बात है, बड़े ध्यान से, गौर से, दिमाग से सुनिएगा। एक गाड़ी आई थी इलेक्ट्रा जो आई थी डबल डिस्क, और वो आते ही गाड़ी कुछ ही टाइम में बंद हो गई और उसका माल जो था डबल डिस्क alloy wheels का, वो बनाया गया था उन्नीस उन्नीस डबल डिस्क। आ, आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांकी हिंदुस्तान की। ये है उन्नीस, इसमें आगे डिस्क लगेगी, एबीएस लगेगा, आप कहेंगे परफेक्ट है क्योंकि फ्रंट तो उन्नीस ही है, Royal Enfield ने चेंज नहीं किया। अब दोस्तों ये भी डबल डिस्क का है उन्नीस, समझिएगा बात को, दोनों व्हील्स हो गए उन्नीस उन्नीस और ये है डबल डिस्क का व्हील। अब क्या किया जाता है, आपका अठारह साइज का व्हील उतार लिया जाता है। अब अठारह साइज कैसे आएगा, आओ मेरे बच्चे तू भी आ जा। अब ये निकाल लिया जाता है ये साइज और ये साइज डाल दिया जाता है। अब कोई भी बच्चा बता सकता है कि साइज में कितना डिफरेंस है। Royal Enfield में जो इंजीनियर्स बैठे हैं, जो एक एक्चुअल साइज दे रहे हैं, आगे उन्नीस पीछे अठारह, वो कोई फुद्दू नहीं है। तो क्या किया जाता है, आपको बिना बताए, या अगर बताया भी और आपको इतनी समझ ना हो तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। इतना इस ग्रिपिंग का टायर उतारा, पिछला साइज निकाल दिया अठारह का आपकी गाड़ी में से और लगा दिया उन्नीस डबल डिस्क का, क्योंकि इसकी प्राइसिंग मार्केट में, मतलब जिसको कहते हैं ना मिट्टी के भाव, ये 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 वाले सेट मिल रहे हैं, इसके अंदर बहुत सारे डिजाइन है मिट्टी के भाव, क्योंकि गाड़ी बंद है, माल बिक नहीं रहा है, दोबारा गाड़ी डबल डिस्क आनी नहीं, जब भी आएगी कब आएगी किसी को कुछ नहीं पता। तो हर आदमी, हर स्टॉकिस्ट अपने इस माल को निकालने की कोशिश कर रहा है, जो कि फ्रंट और रियर दोनों उन्नीस उन्नीस है। अब ये है जेन्युइन साइज डबल डिस्क में अठारह का, और ये है वो साइज जो इलेक्ट्रा के लिए बनाया गया था लेकिन बिका नहीं। और इसके बाद इसमें क्या किया जाता है, आपको ये आपका एमआरएफ का टायर आता है एक सौ बीस अस्सी अठारह, ये आपका आता है रालको, ये साइज आता है एक सौ बीस अस्सी अठारह सीएट। अब ये तीन टायर हमारी क्लासिक में डबल डिस्क में डलते हैं या सिंगल डिस्क में डलते हैं। जेन्युइन आजकल जो आ रहा है वो आ रहा है वन हंड्रेड टेन एटी एटीन। तो होता क्या है कि आपको तो एक सौ दस बताया जाता है, लेकिन जो पीछे का अस्सी और उन्नीस और अठारह है ना, वो नहीं बताया जाता। अब जैसे ये सीएट, ये एमआरएफ और ये है रालको। तो दोस्तों किया क्या दुकानदार ने, दुकानदार ने किया कि ये एक सौ दस आपको दिखाया और ये एक सौ दस दिखाने के बाद आपका एक सौ दस उतार लिया, आपका एमआरएफ हो या टायर या सीएट का टायर हो, उसमें डाल दिया एक सौ दस नब्बे उन्नीस। अब हमने ये एक सौ दस डाल तो दिया और उसके बाद <laughs> ये साइज कर दिया चेंज। अब ये देखो फर्क, हाइट में आ गया फर्क, हर एक चीज में आ गया फर्क, ये देखिए। अब Alloy wheel कर देता हूं डिस्क्लोज यार, चार हज़ार बयालीस सौ रुपये का Alloy wheel आज सब अपना माल निकालने के लिए सोच रहे हैं कि बिक जाए, क्योंकि लोगों के पास बहुत स्टॉक है। लेकिन स्टॉक नहीं बिक रहा क्योंकि गाड़ी बंद है। अब उन्होंने तरीका निकाला कि इसको बेचें कैसे। उन्होंने ये तरीका निकाला कि क्लासिक के अंदर डबल डिस्क आती है, इस Alloy wheel को डबल डिस्क में पेलो, पिछला टायर डाल दो 110 90 19 और ये ट्यूबलेस बना के लोगों को बेवकूफ़ बनाओ कि ये, ये भाई हम तेरा ट्यूबलेस बना देंगे, तेरा टायर भी उतार लेंगे, तेरा रिम भी ले लेंगे और तेरे एलॉयज जो हैं हम दे देंगे तेरे को पाँच हज़ार के, बावन सौ रुपये के, पचपन सौ रुपये के। आप उस कहानी के अंदर फंस गए और आपने पिछला टायर अपना करा लिया ऊँचा और गाड़ी की मार दी रेड, क्योंकि क्लासिक के अंदर जो जेन्युइन साइज़ है वो है अट्ठारह। अब ये देखिए दोस्तों, ये जब आप साइज़ डालते हैं ना अपनी गाड़ी में तो गाड़ी का हो जाता है बेड़ा गर्क। वो इसलिए हो जाता है कि मैंने जब ये डाल के, मैंने ऐसे ही ये वीडियो नहीं डाली है, मैं पूरा आर एन डी करता हूँ। हमारे जो यहाँ पर सीनियर मैकेनिक्स हैं, इंजीनियर हैं और भी दिल्ली के बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉगर हैं, उनसे भी बात हुई। बोला कमल भाई ये तो गलत है यार, अगर आप 18 उतार के 19 डाल रहे हैं तो वो तो चेन पॉकेट और उसका जो चक्के का घूमने का सिस्टम है वो सारा ख़राब हो रहा है। आपको बताना चाहिए अपनी Royal Bullet फैमिली को कि ऐसा ना करें, ऐसा करने से आपकी गाड़ी की रेड लग जाती है। सो दोस्तों आज की ये विशेष वीडियो में इस चीज़ का ध्यान रखिए, दोनों उन्नीस उन्नीस उस गाड़ी में डलते हैं जैसे ये मेरे यहाँ लगे हुए हैं, ये है एबीएस स्टैंडर्ड, तो ये उन्नीस उन्नीस है। अब उसके बाद मैंने जैसे आपको बताया कि ये उन्नीस ये अठारह है और इधर भी जो है मेरे पास ये आगे फ्रंट उन्नीस है और ये पीछे अठारह है। ये है सिंगल डिस्क का एलॉय। अब सिंगल डिस्क में जो है पीछे 120 80 18 डल जाता है, 110 नहीं डलता है, नब्बे उन्नीस, एक सौ दस अस्सी अठारह भी डल जाता है। अपने 200 के लिए किसी का 2000 का नुकसान अपने बस की नहीं है कि हम लोग कर सकें। अब वो अगर आपने ये पंगा ले भी लिया है तो आपको अपना चेन पॉकेट भी चेंज करवाना चाहिए अगर आपको अपनी बुलेट में माइलेज और पिकअप कम नहीं करना है। इसके ऊपर बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस डली हुई हैं यूट्यूब पे, आप वो भी देख सकते हैं कि चेन पॉकेट का क्या रोल होता है अगर आप कोई भी अनइवन साइज अपनी बुलेट में लगाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं, मिल रही हैं हर जगह पे, हर तरीके से। तो हमारी ये जो आज की विशेष वीडियो है ये स्पेशल है Royal Bullet फैमिली वालों के लिए कि आप समझदार रहिए, अगर किसी ने कुएं में कूदना है तो उसको कूदने दीजिए, हम ना ऐसा काम करेंगे ना ऐसा काम होता देख किसी को होने देंगे। विदा लेता हूं, मैं हूं अपनों का kamal anand, सभी भाइयों को वंदे मातरम, जय हिंद, सलाम।